बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीवर्स, आज मैं आपको Tarizonwalakurta salaii karny ka makamal tarika बताऊंगी। सबसे पहले हमने कंप्यूटर मशीन से थोड़ी सी डिज़ाइनिंग की है, ये नेक डिज़ाइन बनाया है और बाजुओं पर, कंधों पर ये थोड़ी सी पट्टी बनाई है। ऐसे ही हमने ये पट्टियाँ और बैन आयरन कर लिया है। ये पट्टी हमने इस तरह से बनाई है कि ये पट्टी कढ़ाई के अंदर आए इस तरह। ऐसे ही हमने छोटी पट्टी बनाई है। ये छोटी पट्टी हम इस तरह नीचे लगाएंगे तो बड़ी पट्टी ऊपर लगाएंगे। अब मैं आपको कट, कट बनाने का तरीका बताती हूँ। इस तरह हम पट्टी को कट करेंगे, थोड़ा सा कट लगाएंगे और दरमियान वाले पार्ट को हम इस तरह फोल्ड करेंगे। इस तरह से पट्टी फोल्ड करेंगे और या किनारे पर सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही हम छोटी पट्टी बनाएंगे। ये दोनों कट हम एक साइड पर नहीं बनाते, एक, एक कट दूसरी साइड पर बनाते हैं। इस तरह दरमियान से पकड़कर इसको यूँ फोल्ड करेंगे और किनारे पर सिलाई लगाएंगे। अब मैं आपको सिलाई लगाने का तरीका बताती हूँ। इस तरह से एक किनारे से ये सिलाई स्टार्ट करेंगे, ऐसे ही हम कट पर लेकर जाएंगे इस तरह, और मशीन को रोककर दूसरी साइड पर ले जाएंगे। इस तरह किनारे पर सिलाई लगाएंगे। ये छोटा सा पीस हम इसलिए लगाते हैं कि जो भी सिलाई हमने लगानी हो तो बिल्कुल वो मजबूती से लगती है। इस तरह ये देखें, हर सिलाई के बाद हम इस पीस को लगा लेते हैं। ऐसे ही हम छोटी पट्टी तैयार करेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको आज का ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगी। ये इस तरह से पट्टियाँ हमने तैयार कर ली हैं। अब हम इसको यूँ बराबर रखकर एक्स्ट्रा कपड़ा उतार देंगे, सिर्फ सिलाई के लिए छोड़ेंगे। लगाने का तरीका मैंने बहुत सी video में बताया है। इस तरह दरमियान से हम इसको कटिंग करेंगे।
नीचे से थोड़ा सा छोड़ देंगे। पहले हम छोटी पट्टी लगाएंगे। ये कि कंधों की सिलाई हमने पहले लगा ली है क्योंकि इस पर हमने डिज़ाइनिंग करनी थी। इस तरह से हम छोटी पट्टी लगाएंगे। इससे पहले मैंने बहुत सी वीडियो सिलाई कढ़ाई और कटाई के बारे में अपलोड की हैं। बॉयज़ कुर्ते कटिंग करने का तरीका बताया है और पट्टी पट्टी बनाने का, कट पट्टी बनाने का तरीका बताया है। बड़ी पट्टी हम इस साइड पर लगाएंगे। यहाँ पर छोटा सा कट लगाएंगे। ये नेक के बराबर इसको छोटा सा कट लगाकर ये एक्स्ट्रा कपड़ा उतार देंगे। इस कपड़े को हम इस तरह पट्टी के नीचे, कपड़े के नीचे रखेंगे और बाकी पट्टी ये ऊपर आएगी इस तरह। अब किनारे पर सिलाई लगाते जाएंगे। ये कढ़ाई हमने नोक वाली की है तो ऐसे पट्टी भी हम नोक वाली बनाएंगे। इस तरह पकड़कर इस कढ़ाई के मुताबिक हम इसकी नोक बनाएंगे। ऐसे ही थोड़ी थोड़ी पकड़कर सिलाई लगाते जाएं। इस तरह दूसरी साइड पर ले जाएं और यहाँ से हम ठोका लगाते हैं। इस, इसको दूसरी साइड पर मोड़ेंगे। इस तरह पट्टी पट्टियाँ बिल्कुल बराबर करके इसको दूसरी साइड पर मोड़ें इस तरह, और मशीन को रोककर दोबारा फिर इसको बैक करें ताकि ये अच्छे से पक्की हो जाए, दोबारा ना खुले। ये पट्टी हमने अच्छे से बना ली है। ये देखें कितनी खूबसूरत बन गई है। अब मैं आपको तरीज़ें जोड़ने का तरीका बताऊंगी। इस तरह ये ये जो तकोनियाँ होती हैं ये तरीज़ों के दरमियान में जोड़ी जाती हैं। यहाँ से तरीज़ें एक साइड से तरीज़ सीधी होती है तो दूसरी साइड से रेब होती है। हम इसको सीधी साइड पर जोड़ेंगे। इस तरह एक तरीज़ पर रखेंगे इस इस कोनी को इसको हम तकोनियाँ या समोसियाँ बोलते हैं क्योंकि अच्छे से इसका नाम नहीं मुझे आता, मैं तो इसको तकोनियाँ ही बोल देती हूँ। इस तरह एक साइड से लगाने के बाद इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही पकड़कर इसको यूँ सीधा करें और किनारे पर सिलाई लगाएं, क्योंकि तरीज़ों वाली कुर्ते के सीधी साइड पर हर सिलाई पर एक सिलाई लगाई जाती है किनारे पर। इस तरह थोड़ा थोड़ा पकड़कर इसको ठीक करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। ऐसे ही हम दूसरी साइड पर इसको लगाएंगे। ये एक तरीज़ हमने लगा लिया तो दूसरी तरीज़ हम इसकी दूसरी साइड पर लगाएंगे। ये सीधी साइड से हम इसके ऊपर इस तरह लगाएंगे, यूँ पकड़कर इसको सीधा करेंगे। ये Tarizonwalakurta salaii karna बहुत ही इजी है। इससे पहले मैंने बहुत सी video में इसकी कटिंग के बारे में बताया है और सिलाई के बारे में भी बताया है। इस तरह ये सिलाई लगाते जाएं। यहाँ तक हमने ये चाक रखने हैं, कट लगाया हुआ है, यहाँ तक हम सिलाई लगाएंगे। ये कट तक हम सिलाई लगाएंगे और इसको अच्छे से पक्की करेंगे। इस तरह इसको बैक ले जाकर इस तरह पक्की करेंगे। यहाँ से हम चाक फोल्ड करेंगे। अब इसको भी सीधी साइड से इसके किनारे पर सिलाई लगाएं। ऐसे ही इसको थोड़ा थोड़ा पकड़ कर ठीक करते जाएं और किनारे पर सिलाई लगाते जाएं। इस तरह से बिल्कुल इसके सिलाई किनारे के किनारे के ऊपर आनी चाहिए। यहाँ तक हमने सिलाई लगाई है, वहाँ पर लाकर इसको पक्का करेंगे। इस तरह इसको बैक ले जाकर पक्का करें। ये तकोनियाँ हमने तरीज़ों के साथ जोड़ दी हैं। अब हम बाजू लगाएंगे। अब ये बाजू हमने जितने फोल्ड करने हैं पहले इसको फोल्ड करेंगे।
अगर किनारी वाले बाजू हों तो फिर हम सिलाई नहीं लगाते, अगर बगैर किनारे के बाजू बने तो इस तरह थोड़े से फोल्ड कर लेते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। कमेंट करके बताना आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी है। आज मैं मुकम्मल कुर्ता सिलाई करने का तरीका बताऊंगी। अब ये बाजू हम तरीज़ों के साथ जोड़ेंगे। ये पट्टी के लिए हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा रखते हैं बाजुओं का। इस तरह ये कपड़ा छोड़कर हम तरीज़ें लगाएंगे। इससे हम कंधों पर एक पट्टी बनाते हैं। ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ेंगे इससे कंधों पर एक पट्टी बनाएंगे और ये पट्टी बनी हुई बहुत ही खूबसूरत लगती है। इस तरह बाजू हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा ये एक इंच डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा छोड़ दिया है। ऐसे ही पहले हम एक साइड से ये लगाएंगे, तरीज़ लगाएंगे इस तरह, और ऐसे ही इसको सीधी साइड पर सिलाई लगाएंगे। इस तरह इसको खींच कर सीधा रखें और किनारे पर सिलाई लगाएं। अब ऐसे ही हम दूसरी साइड पर सिलाई लगाएंगे और इधर से हम बाजू पकड़ेंगे इस तरह। बाजू जितने खुले हमने रखने हैं इस तरह इसको पकड़कर सिलाई स्टार्ट करें। इस तरह से एक साइड से इसको सिलाई करना स्टार्ट करें। ऐसे ही इसको मोड़कर पक्का करें। अगर हम बाजू थोड़े से फिटिंग वाले बनाना चाहें तो ये सिलाई हम इस तरह रेबी लगाते जाएंगे। ऐसे ही ये देखें, इस तरह पकड़कर ये दूसरी साइड से तरीज जोड़ेंगे इस तरह।
ये इधर से भी हम ये एक्स्ट्रा पट्टी छोड़ेंगे। ऐसे ही हम सीधी साइड पर सिलाई लगाएंगे जैसे कि पहले लगाते हैं। इस तरह ये पूरे बाजू पर हम सीधी साइड से सिलाई लगाएंगे, थोड़ा थोड़ा पकड़ कर ठीक करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। ये सिलाई लगाना कुछ मुश्किल है, बहुत मुश्किल से लगती है, लेकिन लग जाती है। इस तरह थोड़ा थोड़ा पकड़ते जाएं और किनारे पर सिलाई लगाते जाएं। ये सीधी साइड से सिलाई लगी हुई बहुत ही अच्छी लगती है। ऐसे ही हम पूरे बाजू पर लगाएंगे। इस तरह थोड़ा थोड़ा पकड़ कर लगाते जाएं। इससे पहले मैंने बहुत सी वीडियो कंप्यूटर मशीन के बारे में अपलोड की हैं कि कंप्यूटर मशीन कैसे चलती है और क्या-क्या काम करती है, उससे नेक डिज़ाइन कैसे बनाए जाते हैं, फ्लावर कैसे बनाए जाते हैं, दुपट्टे कैसे पी-, पीको किए जाते हैं। इस तरह ये देखें, इसको पक्का करें। ये बाजू हमने लगा लिए हैं। अब हम बैक और फ्रंट पल्ले के साथ ये बाजू अटैच करेंगे। इस तरह बाजुओं के और तीरों को बिल्कुल इस तरह बराबर रखें। इस तरह एक साइड पर नाप करते जाएं। इस तरह ये तरीज़े कटिंग करते वक्त हम इसको दो इंच या एक इंच ज़्यादा रखते हैं। इस तरह कट लगा लें। यहाँ से हमने इस कपड़े को स्टार्ट करना है, क्योंकि सिलाई के बाद हम ये तरीज़े नीचे से थोड़ी सी कटिंग कर देते हैं। इस तरह ये दरमियान वाला पकड़ पल्ला पकड़कर साइड से इसको मोड़ें और ये कट पर रख कर सिलाई लगाते जाएं। इस तरह थोड़ा थोड़ा पकड़कर ठीक करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। ये सिलाई लगाने के दो तीन तरीके हैं। अगर हम चाहें तो इसको पहले उल्टी साइड से सिलाई लगा सकते हैं, तो फिर इसको सीधी साइड पर लगाएंगे। इसके अलावा अगर हम दरमियान से भी इसको शुरू कर सकते हैं, यानी कि बाजुओं के दरमियान से एक साइड से पहले सिलाई लगाएं, उल्टी साइड से, फिर दूसरी साइड से लगाएं, फिर सीधी साइड से लगाएं। मैं इसको एक ही बार लगाती हूँ। ऐसे पकड़कर इसको माप किया है तो एक साइड से हमने ये सिलाई स्टार्ट कर ली है और ऐसे ही पकड़कर हम इसको ऊपर किनारे पर सिलाई लगाते जाएंगे। यूँ थोड़ा थोड़ा पकड़कर फोल्ड करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं।
इस तरह से बाजू और तीरा हमारा बिल्कुल दरमियान में आना चाहिए। इस तरह देखें किनारे पर सिलाई लगाते जाएंगे। कमेंट करके बताना आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी है। इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और हम कोशिश करते हैं कि अपने व्यूवर्स के लिए सिलाई, कढ़ाई और कटाई के इजी और न्यू तरीके बताते रहें। इस तरह देखें थोड़ा थोड़ा पकड़कर सिलाई लगाते जाएं। ये दरमियान से सिलाई लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इस तरह देखें ये एक्स्ट्रा कपड़ा हमने छोड़ा है, ऐसे ही हम इसको नीचे रखेंगे। इस तरह इस तरह ये इसको नीचे छोड़ देंगे और इसके बराबर इस तरह सिलाई लगाएंगे। ये kurta salaii karna बहुत ही इजी है और ये बच्चों को पहना हुआ बहुत ही खूबसूरत लगता है। इस तरह से देखें ये पट्टी तक यहाँ पर हमने कढ़ाई की है, वहाँ तक इस कपड़े को फोल्ड करेंगे और किनारे पर सिलाई लगाते जाएंगे। अगर आप सिलाई से जुड़ी कोई भी चीज़ देखना चाहते हैं तो Mairacollection को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। इससे पहले भी मैंने Tarizonwalakurta की मुकम्मल कटिंग का तरीका बताया है और सिलाई का तरीका बताया है और पूरा kurta salaii करके दिखाया है। इस तरह से देखें थोड़ा थोड़ा पकड़कर सिलाई लगाते जाएं। अगर पहले उल्टी साइड से लगाएं तो ये भी बहुत इजी है। पहले हम उल्टी साइड से माप करके इसको सिलाई लगा लेंगे तो फिर सीधी साइड से लगाना बहुत ही इजी है, लेकिन थोड़ा सा वक्त ज़्यादा लगता है, इसलिए मैं इसको एक ही बार लगाती हूँ। अगर आपको इस तरह ना लगानी आए तो आप पहले उल्टी साइड से लगा लें। इस तरह से देखें इसको थोड़ा थोड़ा पकड़कर ठीक करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। ये ऊपर सिलाई लगी हुई बहुत ही खूबसूरत लगती है, क्योंकि Tarizonwalakurta पर ये सिलाई लाजमन लगाई जाती है।
इस तरह दूसरी साइड पर लाकर ये सिलाई हम ख़त्म कर देंगे। यहाँ तक हमने कट लगाया है, वहाँ तक लाकर इसको ख़त्म कर देंगे। तरीज़ें रेबी होती हैं, इसलिए हम ये तकरीबन कटिंग करते वक्त एक इंच या डेढ़ इंच इसको लंबा रखते हैं। इस तरह से देखें, ये एक साइड हमने जोड़ दी है, ऐसे ही हम दूसरी साइड से जोड़ेंगे। अब हम बैंड बनाएंगे। बैंड के सबसे पहले हम ये किनारे पर सिलाई लगाएंगे, एक पाँव का मार्जिन छोड़कर, क्योंकि बैंड बनाने का तरीका भी मैंने बहुत सी video में बताया है कि ये किस तरह तैयार किया जाता है। ऐसे ही हम ये टफ के साथ साथ सिलाई लगाएंगे। अगर ये सिलाई हम टफ के ऊपर लगाएंगे तो सीधा करने में हमें बहुत मुश्किल होगी, इसलिए हम सिलाई लगाते वक्त ये बिल्कुल कपड़े पर लगाएंगे, टफ के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए। इस तरह से मोड़कर दूसरे किनारे पर ले जाएंगे। अब एक्स्ट्रा कपड़ा हम उतार देंगे साइडों से और ये दरमियान में छोटे छोटे से कट लगा देंगे। ये कट लगाने से बैंड सीधा करने में बहुत आसानी होती है। अगर हम इस पर कट नहीं लगाएंगे तो ये अच्छे से सीधा नहीं होगा। ऐसे ही पकड़कर इसके अच्छे से कोने निकालेंगे और इस तरह ये बहुत ही खूबसूरत बैंड तैयार हो जाएगा। अगर हम चाहें तो इसको अच्छे से आयरन कर लें या फिर किनारे पर एक रफ सिलाई लगा लें। जब हम इसको कपड़े के साथ लगाएंगे तो ये सिलाई हम इसको रिमूव कर देंगे। इस तरह ये रफ सिलाई लगा लेंगे ताकि नीचे वाला कपड़ा ऊपर ना आए। इस तरह से बिल्कुल ठीक से सिलाई लगाएं। अब मैं आपको बैंड लगाने का तरीका बताऊंगी। ये बैंड हमारा तैयार हो चुका है।
इस तरह ये नेक की उल्टी साइड पर इस तरह बैन रखेंगे और सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। बैन हमेशा हम उल्टी साइड से ही लगाते हैं। पहली video में भी मैंने बहुत video में बताया है कि बैन हम उल्टी साइड से लगाते हैं, जबकि कॉलर हम सीधी साइड से लगाना स्टार्ट करते हैं। इस तरह थोड़ा थोड़ा पकड़कर ठीक करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। ये बैन के दरमियान में हमने एक कट लगाया है और एक हमने गले के दरमियान में कट लगाया है। ये देखें, ये दोनों कट बराबर आने चाहिए। अगर ये कट बराबर नहीं आएंगे तो यह बैन बड़ा छोटा हो जाएगा और लगाने में मुश्किल हो गया, अच्छे से नहीं लगेगा। इसलिए हम जब बैन लगाते हैं ये दोनों कट बराबर आते हैं। अगर नेक कटिंग करने में थोड़ा सा कम हो तो हम इसको थोड़ा सा नाप करते वक्त और काट लेंगे। अगर ये नेक ज़्यादा हो और बैन छोटा हो तो हम इस पर सिलाई लगाकर इसको थोड़ा थोड़ा सा खींच लेंगे बराबर करने के लिए। ये देखें, बिल्कुल बैन बिल्कुल बराबर आ रहा है। एक साइड से हमने सिलाई लगानी स्टार्ट की है तो ऐसे ही हम दूसरी साइड पर लाकर इसको ख़त्म कर देंगे। इस तरह से ये बैन राउंड शेप में होता है, इसलिए हम इसको थोड़ा थोड़ा करके सिलाई लगाते हैं। इसको लंबा पकड़कर सिलाई नहीं लगाते। ऐसे ही इसको पक्का करेंगे और सिलाई के ऊपर ये छोटे छोटे से कट लगा देंगे। इस तरह से पूरी सिलाई पर हम ये छोटे छोटे से कट लगाएंगे। अब बैंड को पकड़कर इस तरह सीधा करेंगे। ये इधर किनारे से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। ये एक साइड से सिलाई इस तरह स्टार्ट करेंगे तो ऐसे ही हम दूसरे किनारे पर ले जाएंगे। इस तरह से इसको थोड़ा थोड़ा पकड़कर ठीक करते जाएं। ये अंदर वाली सिलाई बाहर, अंदर वाली सिलाई, ये अंदर वाली सिलाई बाहर नज़र नहीं आनी चाहिए।
ख़त्म कर दो।
इस तरह से सुई की मदद से इसको ठीक करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। ये अंदर वाली सिलाई बिल्कुल सुई की मदद से इसको ठीक करते जाएं। ऐसे ही मोड़कर हम दूसरी साइड पर ले जाएंगे।
इस तरह से ये एक पाँव का मार्जिन छोड़कर हम इधर सिलाई लगाएंगे। ये जो पहले सिलाई हमने रफ़ लगाई थी उसको हम ख़त्म कर देंगे। इस तरह से वो पहली सिलाई हम ख़त्म कर देंगे। ऐसे ही एक पाँव का मार्जिन छोड़कर सिलाई लगाएंगे। इस तरह से मोड़कर यहाँ से हमने सिलाई स्टार्ट की थी, वहाँ पर लाकर इसको पक्का करेंगे। इस तरह से दूसरी साइड पर ले जाएं ऐसे। कटिंग का तरीका मैंने पहले video में बताया था, क्योंकि इस तरह video बहुत लंबी हो जाती है और व्यूअर इतराज़ करते हैं कि video बहुत लंबी है। अब मैंने सिर्फ सिलाई का तरीका बताया है। ये देखें कितना खूबसूरत kurta सिलाई हो गया है। ये बच्चों के पहना हुआ बहुत ही अच्छा लगता है और सिलाई करना बहुत ही इजी है।